दोस्तों नमस्कार, मैं अभिषेक आनंद। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि facebook account अगर आपका हैक हो गया है तो कैसे मिनटों में रिकवर कर सकते हो। कोई भी आपके अकाउंट को जो है हैक कर लिया है तो बिल्कुल रिकवर कर सकते हो। बहुत सारे कमेंट्स आपके मिल रहे हैं मुझे, और आपके पास अगर ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपका बदल दिया गया है तो भी आप उसको रिकवर कर सकते हो, कोई परेशानी आपको यहाँ पर नहीं होगी। आज मैं आपको बहुत अच्छा तरीका बताने वाला हूँ। पहले भी बहुत सारे तरीके बताए हैं आपको अकाउंट रिकवर करने का, और आज नया तरीका बताने वाला हूँ जिससे आपका सारा प्रॉब्लम जो है आज सॉल्व हो जाएगा और आपका अकाउंट जो है facebook का आप मिनटों में जो है उसको रिकवर करके अपना आप काम कर सकते हैं। चलिए समय बर्बाद नहीं करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले आप अपना मोबाइल में खोलो या फिर लैपटॉप में खोलो, कोई दिक्कत नहीं है। आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना, उसके ऊपर आप में आपको ओपन करना है facebook डॉट कॉम, ठीक है। facebook डॉट कॉम को आप ओपन कीजिए, उसके बाद लॉगिन कीजिएगा तो आपको इस तरह का पेज आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर चूंकि आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर सब कुछ चेंज कर दिया गया है, लॉगिन तो कर नहीं पाओगे, इसलिए नीचे में एक फॉरगेट का पासवर्ड का ऑप्शन है। इस फॉरगेट पासवर्ड के ऑप्शन को जो है आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है। आप जब इसको क्लिक कर दोगे, ठीक है, तो आपको यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन मिल जाएगा। अभी आपका डिटेल्स मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना है, लेकिन नंबर तो चेंज कर दिया है, इसलिए एक नीचे ऑप्शन मिलेगा search by your email address और नेम इंस्टीड, ठीक है। तो आप अपने ईमेल एड्रेस और नेम के द्वारा भी आप जो है यहाँ पर सर्च कर सकते हो। तो आपको नीचे वाला जो लिंक दिया गया है, इस लिंक के ऊपर में आपको क्लिक करना है। जब आप क्लिक कर दोगे तो आपको इस तरह का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर जो है आपको अपना facebook में जो आपने नाम दिया था बिल्कुल सही सही टाइप करना है और यहाँ पर सर्च को आपको क्लिक करना है, ठीक है। नाम लिखने में सावधानी बरतिएगा, जो नाम बिल्कुल facebook में दिया था वही नाम आप यहाँ टाइप करके सर्च कीजिए। जब आप सर्च करोगे तो आपको बहुत सारे प्रोफाइल दिखा देंगे, ठीक है। बहुत सारे प्रोफाइल में आपको अपना वाला प्रोफाइल जो है यहाँ पर पहचानना है और उसके सामने जो है लिखा हुआ बटन है this is मी, उसको आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो आप देख लीजिए कौन सा आपका प्रोफाइल है और सामने वाला बटन को आपको यहाँ पर this is me button को क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर पहला प्रोफाइल मैंने इसको क्लिक कर दिया। उसके बाद जब आप क्लिक कर दोगे तो आपको इस तरह का पेज यहाँ पर दिखाई देगा। तो पासवर्ड यहाँ पर डालना है, लेकिन पासवर्ड तो चेंज कर दिया है, तो यहाँ पर हमको एक नीचे ऑप्शन मिलता है गेट अ कोड इंस्टीड, ठीक है। तो हम इस बटन को जो है यहाँ पर एक लिंक है गेट अ कोड इंस्टीड, इसको हम लोग क्लिक कर देंगे, ठीक है। जब आप इसको क्लिक कीजिएगा तो आपको इस तरह का ऑप्शन यहाँ पर मिलने वाला है। अब आपको इस तरह का ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा, तो ईमेल एड्रेस जो चेंज कर दिया है आपका वही दिखाई देगा। तो इससे आपको कोई बेनिफिट तो होने वाला है नहीं, क्योंकि सारा कुछ तो चेंज कर दिया है, ठीक है। तो ये सब ऑप्शन के नीचे में आपको एक नीचे ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर no longer have access to this, ठीक है।
यहाँ पर। तो आपको यहाँ पर एक बटन जो मिल रहा है, एक लिंक मिल रहा है, no longer have access to this को क्लिक यहाँ पर कर देना है, ठीक है। जब आप क्लिक कर दोगे तो आपको जो है इस तरह का ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा। तो इस पेज में आके जो है यहाँ पर आपको एक बटन मिलेगा, I can not access my email account. इस बटन के ऊपर में आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको इस तरह का पेज आएगा जिसमें आपको एक नया ईमेल आईडी डालना है और उसके नीचे वही सेम ईमेल आईडी आपको यहाँ पर डालना होगा। याद रखिए जो ईमेल आईडी आप डाल रहे हो वो किसी दूसरे मतलब कि facebook अकाउंट से जो है लॉगिन नहीं होना चाहिए, मतलब वो ईमेल आईडी जो है facebook में नहीं होना चाहिए। आप नया कोई ईमेल आईडी यहाँ पर डालिएगा। अगर आप ऐसा ईमेल आईडी डालेंगे जो कि facebook, जिससे कि facebook अकाउंट बना हुआ है, तो यहाँ पर एरर मैसेज आ जाएगा। इसलिए यहाँ पर आपको नया ईमेल आईडी डालना होगा, ठीक है। डालने के बाद जो है यहाँ पर आपको कंटिन्यू बटन को क्लिक करना है। कंटिन्यू बटन को आप जब क्लिक कर दोगे तो आपको यहाँ पर सारा डिटेल्स डालना होगा। अपना फुल नेम डालिए, ठीक है। फुल नेम का मतलब जो facebook में आपने नाम दिया था वही नाम डालना है। यहाँ पर आपका लिंक टू your timeline, आपका प्रोफाइल का जो लिंक है facebook का वो आपको यहाँ पर डालना होगा। तो यहाँ पर आपको प्रोफाइल लिंक आप समझ सकते हो कौन सा होता है। ये प्रोफाइल लिंक क्या होता है यहाँ पर मैं आपको समझाना चाहता हूँ। देखिए प्रोफाइल लिंक यहाँ होता है, जैसे कि मेरा अकाउंट ओपन है, मेरा अभिषेक है, ये अभिषेक को मैं क्लिक कर दिया, ठीक है। जब हम क्लिक कर देंगे तो यहाँ से जो है आपका टाइमलाइन जो है ओपन हो जाता है, ठीक है। ठीक है, यहाँ टाइमलाइन ओपन आपका हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, ये लिंक जो है, ये लिंक जो है यहाँ पर ऊपर देख रहे हो, इसको आपको यहाँ पर कॉपी कर लेना है, ठीक है। वही लिंक जो है आपका प्रोफाइल लिंक होता है या फिर टाइमलाइन होता है, ठीक है। इसको आप जो है कॉपी करके आप वहाँ पर डाल सकते हैं। प्रोफाइल लिंक आपके पास जरूर होगा, ठीक है, आप इसको जरूर कॉपी करके वहाँ डालें। इसके बाद यहाँ पर सिलेक्ट your issue है, तो इसको आप क्लिक करके यहाँ पर अदर ऑप्शन को चूज कर सकते हो, ठीक है। सारा ऑप्शन पढ़ने के बाद यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, यहाँ पर अदर ऑप्शन को चूज कर लेना। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल देना, जो मोबाइल नंबर आपका facebook में डाला हुआ था जिसको आपके हैकर ने चेंज कर दिया है, ठीक है। यहाँ पर अपने प्रॉब्लम को आप जो है डिस्क्राइब कर सकते हो इंग्लिश में, ठीक है। यहाँ कुछ भी आप लिख सकते हो बढ़ा चढ़ा के, जैसे कि my Facebook account was hacked, please help me, इस तरह का मैसेज आपको जितना लिखना है आप यहाँ पर लिख दीजिए। यहाँ पर आप अपना आईडी प्रूफ जो है अपलोड कर दीजिए। आईडी प्रूफ में आपका बर्थ सर्टिफिकेट हो गया या फिर आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, ठीक है, या फिर आपका वोटर आईडी कार्ड हो गया, तो वो डिटेल्स है यहाँ पर आप कोई भी एक आपका जो आईडी है यहाँ पर अपलोड करके इसको सबमिट करना होगा। facebook कहता है कि आपका आईडी का गलत इस्तेमाल नहीं होता है। आईडी जो आप सबमिट करते हो यहाँ पर अपलोड करते हो उसका जब यूज हो जाता है, मान लीजिए आपका अकाउंट जब रिकवर हो जाएगा तो लगभग एक मंथ के बाद जो है वो अपने आप जो है डिलीट हो जाता है, आप अपने सर्वर से जो है उसको डिलीट कर देता है facebook, ठीक है। तो उनका ये कहना है, ठीक है। तो ये काम आपको करना है, सबमिट कर देना है। उसके बाद जो नया ईमेल आईडी आपने दिया हुआ है उस पर facebook आपसे कांटेक्ट करेगा, वहाँ पर आपको एक रिकवरी जो है लिंक दिया जा सकता है, ठीक है। उस लिंक को क्लिक करने के बाद जो है आप क्या कर सकते हो, उसके बाद जो है आपका जो facebook अकाउंट है उसको रिकवर आप कर पाओगे, अपना पासवर्ड जो है फिर से जो है वहाँ पर आप जो है उसको रिसेट कर पाओगे। अपने पासवर्ड को चेंज करने के बाद फिर से आपका जो अकाउंट है आपको फिर से वापस वहाँ पर मिल जाता है, ठीक है। तो इसके आगे का प्रोसेस जो है कुछ भी नहीं है, बस एक डाल के आपको सबमिट बटन को क्लिक कर देना है। बाकी प्रोसेस जो है facebook करेगा और आपको जो ईमेल आईडी आपने प्रोवाइड किया है उस पर आपको कांटेक्ट करेगा, ठीक है। तो उस पर अपना नज़र बनाए रखिएगा। दोस्तों यहाँ पर आई बटन में मैं facebook रिलेटेड और भी वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप उसको वॉच करके अपना नॉलेज बढ़ा सकते हैं। मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और कमेंट यहाँ पर आप जरूर कर दीजिएगा। कोई क्वेश्चन हो, डाउट हो, एडवाइस हो तो प्लीज़ जो है आप कमेंट करें। किसी नए टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो भी आप कमेंट करके मुझे आप बताइए। आप मेरे व्हाट्सअप और टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हो, सारा लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। फ़ोन पर बात करने के लिए मुझसे एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, कॉल मी फॉर एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से, जिससे डायरेक्ट बात कर सकते हो मेरे से। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि जो भी इस तरह के लेटेस्ट वीडियो बनाऊँ आपको वो वॉच करने के लिए नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और उसको वॉच करने के बाद जो है आप अपना पूरा नॉलेज जो है जल्द से जल्द बढ़ा सकें। दोस्तों एक ज़रूरी इंपॉर्टेंट बात यह है दोस्तों कि जब भी आप वीडियो करते हो, सॉरी वीडियो देखते हो तो आप जो है अपना कमेंट ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि आपके कमेंट को पढ़ता हूँ और बहुत मोटिवेशन मिलता है, हिम्मत मिलता है नए वीडियोस बनाने के लिए। तो वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ आप अपना कमेंट ज़रूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।